दोस्तों, आज हम इस video में बात करेंगे SSC JE examination की, क्योंकि Engineering ग्रेजुएट्स जितने भी हैं वो सबसे पहले तो ये देखते हैं कि उनको कोई एक जॉब मिल जाए। और जब जॉब की बात आती है, गवर्नमेंट सेक्टर की बात आती है, तो SSC JE एक ऐसी opportunity है जहां सबसे ज़्यादा वैकेंसीज होती हैं। अच्छी बात इसमें यह है कि लेवल ऑफ डिफ़िकल्टी कम होता है। अगर आपने गेट और Engineering सर्विसेज जैसे एग्जाम्स की तैयारी की है तो भी ये रिकमेंडेड है कि आप SSC JE के एग्ज़ाम को क्रैक करो और आप एक जॉब अपने हैंड में रख करके फिर आप आगे अच्छे जॉब की तरफ जाएं। डिप्लोमा स्टूडेंट्स भी होते हैं जिन्होंने डिप्लोमा किया होता है, वो भी इस एग्ज़ाम को लिखते हैं, क्रैक करते हैं। तो इस एग्ज़ाम में क्या पूछा जाता है, उसका डिफ़िकल्टी लेवल क्या है, अगर स्ट्रैटेजिकली प्लान करना है, इस एग्ज़ाम को क्रैक करना है, आपको कम पढ़ करके क्रैक करना है, कम समय में क्रैक करना है, तो एग्ज़ाम की अंडरस्टैंडिंग अच्छी होनी चाहिए। उसके लिए ज़रूरी है कि आपको पता हो कि किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आते हैं, कैसे उनका डिफ़िकल्टी लेवल क्या है, किस सोर्स से आपको पढ़ना है, और लास्ट 45 डेज़ जो अभी बचे हुए हैं तो आपकी इन 45 डेज़ की स्ट्रैटेजी क्या हो। तो आज इस बात पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ हैं sagar dodeja और मैं, हम दोनों लोग डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि आपकी स्ट्रैटेजी क्या है। तो Sagar, let us begin the journey.
Yes, uh, जैसा कि सर ने बताया कि SSC को डेफिनेटली आपको सीरियसली लेने की ज़रूरत है, और क्योंकि अभी जो है जॉब्स वगैरह की हम जानते हैं कि जॉब्स की क्राइसिस तो है, और इसी वजह से SSC JE का जो एग्ज़ाम जो अभी 1 से लेकर 4 सितंबर को होने वाला है, तो अभी हमने आपके लिए बहुत सारे चीज़ें मटेरियल प्रिपेयर किया है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ और एक्सप्लेन करेंगे सर आपको अभी कि क्या होनी चाहिए आपकी स्ट्रेटेजी। इसमें कुछ पॉइंट्स यहाँ पे आ, हम लोग आपके सामने बात करने वाले हैं। मोर ओवर जो भी आपकी ब्रांच है, सिविल हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, और आपका जो जनरल अवेयरनेस वाला जो पोर्शन होता है, right. और साथ ही साथ आपका जो जनरल इंटेलिजेंस होता है, तो हमने प्रॉपर एनालिसिस किया है बहुत ही डिटेल में, और ये आपके साथ अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं।
सागर, हम लोगों ने देखा है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये सोचते हैं कि जो सब्जेक्ट डिफिकल्ट है या जिसका सिलेबस ज़्यादा है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लोग उसमें ज़्यादा टाइम देते हैं, बल्कि ऐसा है नहीं। खास करके अगर हम SSC की बात करें,
यहाँ पे हमने जब देखा तो हमें खुद को एस्टोनिश्ड, हम एस्टोनिश्ड हो गए कि आ, कुछ चीजें यहाँ पे उल्टी हो गई हैं।
हाँ, कि जो सब्जेक्ट्स गेट आईएएस में इंपॉर्टेंट हैं वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है, और कुछ ऐसे एरियाज जो माइनर माने जाते हैं गेट आईएएस में, वो एरियाज यहाँ पर मेजर हैं।
नहीं है। मेजर है।
तो सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ एग्जाम की अंडरस्टैंडिंग भी जरूरी है। अगर आप ये समझ लो कि इस पर्टिकुलरली SSC JE exam के लिए आपको अगर क्रैक करना है तो आपको किन किन सब्जेक्ट्स पे फोकस करना है, फिर आप वहां पर ज़्यादा टाइम आप इन्वेस्ट करो, राइट। अब इसी में स्टार्ट करते हैं, जैसे हम एक एक सब्जेक्ट की बात करते हैं तो पहला हम लेंगे इसमें या सिविल Engineering. आप सिविल Engineering में तो वैसे तो बहुत ही वाइड सिलेबस है, हम लोग पढ़ते हैं तो पूरा फर्स्ट ईयर से फोर्थ ईयर तक, लेकिन यहाँ देखो आप बिल्डिंग मटेरियल एक सब्जेक्ट है जो कि बड़ा छोटा सब्जेक्ट है और लिमिटेड इसका सिलेबस है और इसकी वेटेज कितनी है आप यहाँ पर अगर चेक करोगे तो 23.4%। आप, आप सोचिए वन फोर्थ के नियर अबाउट हो गया ये। फिर आरसीसी एक बड़ा सब्जेक्ट है, अगर बिल्डिंग मटेरियल और आरसीसी के सिलेबस को कंपेयर करते हो तो बिल्डिंग मटेरियल में भी हाफ ऑफ द आरसीसी और इवन लेस, लेकिन इसकी वेटेज ज्यादा है। Second highest is the RCC. फिर
ये है लास्ट फाइव इयर्स के एनालिसिस है, पूरा डिटेल एनालिसिस। अच्छा, इसमें आपके देख पा रहे हैं आप बेनिफिट बाय कॉस्ट रेशियो आप देखिए, मतलब आपको कितना बेनिफिट हो रहा है, कितना दे रहे हैं।
यस, हाँ, कि किस सब्जेक्ट को कम पढ़ करके हम ज्यादा कर सकते हैं, अल्टीमेटली ये एम है। अगर हम देखते हैं कि यहाँ पर थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर, लेकिन थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर में कुछ सेक्शन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का भी पूछा जाता है। हालांकि सिलेबस में थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर लिखा है, जैसे बेंडिंग मोमेंट शियर फोर्स इसी का हिस्सा हो जाता है, वो सौ में स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, तो ये थर्ड हाईएस्ट वेटेज है 11.6%। फिर survey again is a small subject as compare to the, हाँ इजी ऑल्सो, आरसीसी के कंपैरिजन में सर्वे का भी सिलेबस छोटा है तो इसकी भी वेटेज अच्छी खासी है। और फ्लूइड मैकेनिक्स, फ्लूइड मैकेनिक्स है 10.2%। अगर सागर हम इन पांच सब्जेक्ट्स को देख ले यहाँ पर, number one, two, three, fourth and five, right, building material, RCC, theory of structure, survey and RCC, ये सब मिला करके तो अगर आप कैलकुलेट करेंगे नियर अबाउट ये 68.2% हो जाता है।
जी सर,
देखिए मोर देन टू थर्ड हो गया, Out of the 11 subjects of civil engineering, five subjects are giving more than two third weightage.
more than two third, right.
तो प्रिपरेशन करते समय स्टूडेंट्स को ना इस चीज का ध्यान रखना है कि हमें किन एरियाज पे फोकस करना है। हम आगे आगे चलते हैं तो स्टील डिजाइन हो गया।
इसके अलावा अपने पास बाकी सब्जेक्ट्स
Steel design is around 9.6%। Estimating costing एक अनकन्वेंशनल सब्जेक्ट है, ज़्यादा लोग नहीं पढ़ते हैं, but this is easy task, आप पढ़ सकते हैं दत्ता सुंदरम की बुक से या किसी भी बुक से पढ़ सकते हैं। सॉइल मैकेनिक्स बहुत बड़ा एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, गेट में देखा जाए तो ये 16% वेटेज है इस सब्जेक्ट की गेट में, लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं तो 5.2% है।
बहुत बड़ा।
ट्रांसपोर्टेशन मतलब मेनली हाईवे, हालांकि हाईवे और रेलवे दोनों इसका हिस्सा है, बट मेनली हाईवे पूछा जाता है, 5% वेटेज है। और environmental engineering is 4% and irrigation and hydrology together, Sagar ये तो आपका सब्जेक्ट है, बहुत कम पूछा जाता है SSC में, 3.2% irrigation and hydrology and environmental engineering is 4%। यहाँ पर एक चीज और देखिए, SSC je के पेपर में टोटल जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं वो 200 हैं और 200 मार्क्स का पेपर होता है पूरा। उसमें तीन सेक्शंस में सिलेबस को डिवाइड कर दिया। पहला हो गया टेक्निकल जिसमें 100 क्वेश्चंस और 100 मार्क्स का, दूसरा हो गया जनरल अवेयरनेस और general awareness 50 marks 50 questions, and third part हो गया general intelligence and reasoning, that is again 50 marks and 50 questions. तो अभी तो हम ये सिविल की बात कर रहे थे, इसी में अगर हम टेक्निकल सेक्शन में अगर हम मैकेनिकल की बात करते हैं तो मैकेनिकल Engineering में आप देखिए यहाँ पर सेम फ्लूइड मैकेनिक्स जो कि सिविल में वेटेज उतनी ज़्यादा नहीं थी, देखिए सागर 29.8% is the fluid mechanics, almost one third हो गया, ऑलमोस्ट वन थर्ड हो गया एक सब्जेक्ट।
Almost one third एक सब्जेक्ट करके जाओ।
अब देखो ये पावर प्लांट एक छोटा सब्जेक्ट है, इतना मतलब ज़्यादा सिलेबस नहीं है as compare to strength of material, power plant has less syllabus, तो ये भी 11.5% है। फिर स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल भी 11.4, basic thermodynamics is 10.8% and theory of machine is 10.2%। अगर हम इन पांचों सब्जेक्ट्स को ऐड कर दें यहाँ पर, out of the 11 these five subjects, तो रफली 75% हो जाता है सागर।
राइट, रफली, बिल्कुल बिल्कुल।
अब ये 75% मतलब थ्री फोर्थ हो गया, तो three fourth weightage comes from the five subjects.
हम्म, Right.
तो यहाँ पर तो
तो आपको मेक श्योर करना है कि ये जो आपके एटलीस्ट जो टॉप फाइव सब्जेक्ट्स हैं इनमें आपको कुछ भी छोड़कर नहीं जाना है, हर चीज़ पढ़ के जानी है क्योंकि इसका वेटेज हाई है। अगर आप कोई भी चीज़ यहाँ पे छोड़ के जाएंगे तो ज़्यादातर चांसेस हैं कि यहाँ पे वो चीज़ें आ सकती हैं क्योंकि इनका वेटेज है।
राइट, तीनों ब्रांचों में हम लोगों ने देखा है कि जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो तीन तरह के क्वेश्चंस हैं।
Right sir.
One are simply definition based, जिसको हम फैक्चुअल कह सकते हैं।
हम्म हम्म
Second are database formula based, तो आपको फॉर्मूले याद होना चाहिए।
हम्म
And third are little bit the calculation based, जिनकी जो संख्या है या जिसका जो नंबर है that is around 20%।
Right sir.
तो जो क्वेश्चंस का डिफिकल्टी लेवल बहुत ज़्यादा नहीं है, आपको सिलेबस को देख करके तैयार करना है, किस सब्जेक्ट से कैसे क्वेश्चंस आते हैं, किस टॉपिक के कैसे आते हैं।
हम्म हम्म
तो हम लोगों ने 2016, 17, 18, 19 के जो सारे पेपर्स हैं, 2014 से इनफैक्ट लिए हैं, 2014 से 2019 तक के जितने एग्जाम्स हुए हैं, जितने पेपर हुए हैं, उन सब का एक एवरेज एनालिसिस करके फिर ये परसेंटेज निकाला है।
चौदह से।
तो मुझे उम्मीद है कि स्टूडेंट्स को इससे हेल्प मिलेगी, अपनी जो 45 डेज अभी बचे हुए हैं उसको प्लान करने में हेल्प मिलेगी।
हाँ,
अगर हम बाकी सब्जेक्ट्स देखते हैं मैकेनिकल में, तो
वैसे तो आपको कोशिश करने की कुछ भी नहीं छोड़ के जाना है, हर चीज़ पढ़ के जानी है, लेकिन हाँ ऑब्वियसली फोकस जो नीड ऑफ the exam के हिसाब से आपको अपने फोकस को चेंज करना ज़रूरी है।
राइट फोकस, फोकस इस हिसाब से करना है, राइट। फिर इसके बाद आईसी इंजन एक छोटा सब्जेक्ट है, 9% वेटेज है।
हाँ, प्रोडक्शन बहुत बड़ा।
प्रोडक्शन Engineering बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, लाइक अगर हम वैसे देखते हैं कि स्टूडेंट, लेकिन यहाँ पर वेटेज ऑफ प्रोडक्शन कम है। आरएसी की वेटेज 6.8% है, एमडी की 6% है, Engineering mechanics 3.8।
3.8।
हीट ट्रांसफर वैसे सिलेबस में मेंशन नहीं है, लेकिन हीट ट्रांसफर से क्वेश्चंस आए हुए हैं, इसलिए हम लोगों ने जब कैलकुलेशन किया तो एचएमटी के क्वेश्चंस मिले, उनको बाइफर्केट किया, तो हर साल एक दो एक दो क्वेश्चंस आ रहे हैं, 2.6% इसकी वेटेज है।
हम्म
लेकिन ये एक्चुअली सिलेबस में हीट ट्रांसफर मेंशन नहीं है।
राइट।
तो सागर ये था, हमने देखा इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल में।
मैकेनिकल, अब इलेक्ट्रिकल।
अब इलेक्ट्रिकल में आते हैं।
सेम हंड्रेड क्वेश्चंस का अगर हम ब्रेकअप देखते हैं तो यहाँ पर syllabus as compare to civil and mechanical काफ़ी कम है।
काफ़ी कम।
सबसे ज़्यादा सिलेबस सिविल में है, second highest is mechanical, but electrical का सिलेबस रफली फिफ्टी परसेंट है।
हम्म।
आप देखिए टोटल सिक्स सब्जेक्ट्स हैं, सिक्स में से अगर हम इलेक्ट्रिकल सर्किट्स जिसको हम नेटवर्क एनालिसिस करते हैं, तो इस नेटवर्क एनालिसिस को अगर हम देखें तो ये अपने आप में Thirty one point six percent है।
बहुत बड़ा वेटेज है।
ये बहुत बड़ा वेटेज है। इलेक्ट्रिकल मशीन्स एक बड़ा सब्जेक्ट है जिसकी वेटेज अराउंड ट्वेंटी फाइव परसेंट है।
24.4।
तो वन थर्ड तो ये हो गया, वन फोर्थ ये हो गया। <laughs> इनको दोनों को मिला दें तो फिफ्टी फाइव, फिफ्टी सिक्स परसेंट हो गया।
हाँ।
आप देखो these two subjects are alone fifty six percent. तो इलेक्ट्रिकल में ये बात तो है कि सब्जेक्ट्स को हम इस हिसाब से देख सकते हैं। फिर हम देखते हैं कि मेजरमेंट है, ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन जो कि पावर सिस्टम का कह सकते हैं आप, फिर UE and estimating and costing, ये थोड़ा अनकन्वेंशनल सब्जेक्ट है, स्पेशली गेट आईएएस में नहीं है इलेक्ट्रिकल Engineering के सिलेबस में।
टेन पॉइंट
और बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स का जो पार्ट है कुछ इसमें ईडीसी एनालॉग के एरियाज हैं, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के एट परसेंट एरियाज हैं।
हम्म।
तो इलेक्ट्रिकल में आप लोग यहाँ पर फोकस करें, right. These are the two subjects which are important, one is network analysis and the second is machines. तो ये आपको वेटेज दिलाते हैं। तो ये तो बात की अभी हम लोगों ने टेक्निकल की। अब इसके आगे हम लोग देखते हैं नॉन टेक्निकल में। तो नॉन टेक्निकल में दो सेक्शंस हो गए, वन हो गया, पहला हो गया जनरल अवेयरनेस का, दूसरा हो गया रीजनिंग एप्टीट्यूड एंड इंटेलिजेंस का। तो जनरल अवेयरनेस फिफ्टी क्वेश्चंस फिफ्टी मार्क्स। इसमें पहला सेक्शन है जनरल नॉलेज का, जो कि general facts and figures of India and abroad पूछे जाते हैं, highest lowest this and that. तो जीके का पार्ट हो गया प्लस Current Affairs. तो ये अपने आप में वन फोर्थ हो जाता है GK and current affairs.
Current affairs आप लोग रेगुलरली अपडेटेड रहिए और Current Affairs रिलेटेड Made Easy के प्राइम ऐप जो है उसको डाउनलोड कर लीजिए। वीकली Current Affairs की वीडियोस आती है जो आपको आपके SSC ही नहीं इनफैक्ट Engineering सर्विसेज के एग्जाम में भी बहुत हेल्प करने वाली है।
अ, इसमें सागर हम लोग अपना जो टेलीग्राम चैनल है, Made Easy ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर वीकली Current Affairs का हम लोग पीडीएफ अपलोड करते हैं। तो जो स्टूडेंट्स, अ, अ, उसका पीडीएफ लेना चाहते हैं वो देख सकते हैं। और Made Easy यूट्यूब चैनल पर इसका वर्ल्ड ऑफ द वीक के नाम से वीकली Current Affairs हम लोग डालते हैं। तो एक तो ये, दूसरा ये है कि जनरल अवेयरनेस सेक्शन के लिए, मतलब ये जो नॉन टेक्निकल वाला सेक्शन है जनरल अवेयरनेस रीजनिंग एप्टीट्यूड, इसके लिए Made Easy Prime में एक कोर्स चल रहा है जो अभी रिसेंटली स्टार्ट हुआ है, और उस कोर्स को भी चाहें तो स्टूडेंट्स एनरोल कर सकते हैं और focused and targeted as per the examination by the Made Easy faculties वो कोर्स भी अवेलेबल है और बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट में है, ऐसे कोई कॉस्ट ज़्यादा नहीं है। फिर geography and environment, this is the second important area, जो fifteen point seven percent questions geography and environment से आ रहे हैं।
जनरल साइंस में से हम दो पार्ट कर सकते हैं, एक में फिजिक्स केमिस्ट्री ले लें, एक में बायोलॉजी ले लें। तो physics chemistry is around 16.7 percent, Indian history around 10.3 percent and Indian polity is around this is around ten point ten percent. फिर इकोनॉमी 9 परसेंट है, right, Indian economy, and biology as I told you 7 percent. तो ये है जीएस वाला सेक्शन जिसमें history, polity, life science, physics, chemistry, environment, geography and economy and biology, ये सेक्शंस हैं। और the last section which is general intelligence, reasoning and aptitude, सीधे 50 questions, highly scoring, 50 marks questions. और अगर आपका जरा भी थोड़ा मैथमेटिकल पार्ट अच्छा है और आप गलतियां नहीं करें, एरर नहीं करें, तो यहाँ पर अच्छा स्कोर कर सकते हैं। और वैसे भी इंजीनियर्स तो थोड़ा एप्टीट्यूड स्किल्स रखते ही हैं, और इंजीनियर्स से एक्सपेक्टेड भी है कि your aptitude skills should be good, तभी तो आप इंजीनियर हो। लोग बोलते हैं ना कि engineered method, scientific method, technical method, तो इसका मतलब है logical method, right. We are not based on the general perception, we are based on the specific perception. हमको एक इंटेलिजेंस लेवल होना चाहिए। तो सागर अभी इससे काफ़ी आइडिया हो जाएगा स्टूडेंट्स को। और अब सागर इसमें हम और बात कर लेते हैं कि स्टूडेंट्स की जो प्लान ऑफ स्टडी क्या होना चाहिए।
प्लान ऑफ स्टडी सर, एक तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए। पहला पॉइंट वो ये है कि easy for all tough for all होती है चीज़ें। मतलब या तो आसान होगा तो सभी के लिए आसान होगा और टफ होगा तो सभी के लिए टफ होगा, तो ये रिलेटिव होता है। तो प्लान ऑफ स्टडी आपको अपनी तरफ से सिलेबस पूरा कंप्लीट करने की कोशिश करनी है। सबसे पहली चीज़ आपको अपनी तरफ से सिलेबस पूरा कंप्लीट करने की कोशिश करनी चाहिए, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि उससे इजी क्वेश्चन आएगा कि टफ क्वेश्चन आएगा, ये नहीं सोचना है आपको पढ़ते वक्त, आपको सिलेबस पूरा करना है। हाँ, लेकिन ऑब्वियस सी बात है कि जैसा भी हमने एनालिसिस करके देखा कि कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनमें वेटेज, जिनका वेटेज बहुत ज़्यादा है, तो डेफिनेटली आपको उन पे ज़्यादा फोकस करके उसमें कोई भी एरिया को कोशिश करनी चाहिए कि मिस ना हो जाए जो आपके सिलेबस में हो।
सागर हम एक काम कर सकते हैं यहाँ पर, हम अपने स्टूडेंट्स को दो कैटेगरी में डिवाइड कर लेते हैं।
जी सर।
एक कैटेगरी वो जो अपने आप को एवरेज मान के चलते हैं, जिन्होंने साल में बहुत अच्छी पढ़ाई नहीं की है और वो अभी तक भी ये मान के चलते हैं पता नहीं मेरा हो पाएगा नहीं हो पाएगा, शायद नहीं होगा, जो एक कैटेगरी है।
और ये मान के चलो कि अभी आपको पता चल जाएगा, हो जाएगा।
हाँ, तो ये एवरेज कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स को ले लेते हैं।
हाँ, वो मान लेते हैं खुद को ऐसा, अपने से, अपने से मान लेते हैं।
हाँ, <laughs> वो खुद ही अपने आप को लेकर के चलते हैं।
हाँ हाँ,
और दूसरा हम ले लेते हैं जो थोड़ा अच्छे लेवल के स्टूडेंट्स हैं, सो हाँ, तो इनको हम कहते हैं एबव एवरेज, राइट।
जो लोग पढ़े हैं अभी तक के और तैयारी कर रहे हैं।
तो एबव एवरेज और एवरेज, हम दो कैटेगरी के स्टूडेंट्स को लेते हैं। तो मैंने ये इसलिए डिवाइड किया कि स्ट्रैटेजी दोनों की थोड़ा डिफरेंट होगी।
जो पहले हम बात करते हैं इनकी एवरेज कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स की जो अभी अच्छी तैयारी नहीं है। आपको अब 45 डेज बचे हुए हैं, आपकी तैयारी बहुत अच्छी नहीं है, आप पहले से ही मान के चल रहे हो शायद मैं रेस में नहीं आ पाऊंगा क्योंकि कंपटीशन तो ज़्यादा है ही है। तो आपकी जो स्ट्रेटजी है थोड़ा डिफरेंट है। आपको क्या करना है, आप बहुत पीछे हो रेस में लेकिन अब कोशिश करनी है आगे पहुंचना है, तो आप लोग जो हम लोगों ने डिस्कस किया यहाँ से उन सब्जेक्ट्स को, फर्स्ट फाइव सब्जेक्ट्स को टेक्निकल को उठाइए जहाँ टू थर्ड या सेवेंटी फाइव परसेंट सिलेबस हो रहा है, फाइव जो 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 आपको सेवेंटी परसेंट सेवेंटी फाइव परसेंट क्वेश्चन जहाँ से दे रहे हैं उन सब्जेक्ट्स को तो आप पूरा रिवाइज कर लो।
पहले उनको कम
जो बाकी के सब्जेक्ट बच गए उसमें से थोड़ा पास्ट फोर फाइव ईयर्स के क्वेश्चन पेपर में जाओ और देखो कि किन किन टॉपिक्स के क्वेश्चन आ रहे हैं, वहां पर रिवाइज कर लो। लेकिन ये जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने साल भर पढ़ा है, तो इनसे तो मेरा यही सजेशन है इनके लिए कि सब कुछ पढ़ के जाओ, पूरा पढ़ो, आप कुछ मत छोड़ो, क्योंकि आपको कोई रिस्क नहीं लेना है। आपने पढ़ा है, अब आपको कंसोलिडेट करना है, आप यहां पर करके जाओ। इसी तरह से जब हम रीजनिंग एप्टीट्यूड और इसमें आते हैं तो आप ये देखो कि आपको 200 में से ओवरऑल मार्क्स ज़्यादा लेके आने हैं, लेकिन तीनों का सेक्शनल पार्ट भी आपको क्लियर करना है। तो रीजनिंग एप्टीट्यूड स्कोरिंग हो सकता है तो अच्छे से कर लिया। जीएस वाले में कोई जैसे छः सात टॉपिक्स में से आपने चार या पांच टॉपिक्स अच्छे से कर लिए तो इनके लिए हो गया, इनके लिए तो फिर यही है कि आप पूरा करके जाओ। तो जो स्टूडेंट्स अभी भी अपने आप को रेस से बाहर समझते हैं वो क्या करें, 45 डेज का एक प्लान बनाएं और इस 45 डेज को एग्जाम को समझ के, सिलेबस को समझ के और फिर एक स्ट्रेटजी बनाएं और फिर दौड़ने की कोशिश करें। तो जैसे हम लोग सोचते थे कि यार 400 मीटर की रेस तो नहीं दौड़ पाएंगे, तो let us begin with 100 metre, 100 metre का टारगेट बना के चलते थे। तो हम ऐसी कोशिश कर सकते हैं कि ठीक है आप इतने सब्जेक्ट पे टारगेट बना के चलो, आपने अच्छा कर लिया, बाद में फिर चार दिन बच गए तो चलो बाकी के सब्जेक्ट भी टच टच कर लेते हैं।
और ये मान के चलिए, ये जो ये लोग हैं जो हैं जो लोग बहुत टाइम से पढ़ रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा दूर है आपसे, ये मान के मत चलिए, आप भी इनके बराबर पहुंच जाएंगे अगर आप आज की डेट से स्टार्ट कर लेंगे तैयारी, अच्छे से प्लान कर लेंगे तो आप इनके बराबर इजीली पहुंच सकते हैं by the time of exam. आज आप कहाँ हैं उससे मैट, वो मैटर नहीं करता है, लेकिन एग्जाम की डेट के पहले आप कहाँ तक पहुंच चुके हैं वो मैटर करता है।
Exactly. So the day begins today and you need not to waste even a single day now. अगर आपको एक अपने पॉकेट में एक गवर्नमेंट जॉब देखना है, पड़ा हो, वो भी स्पेयर में, जैसे हमारे हमेशा एक ना पर्स पड़ा रहता है पॉकेट में, तो ऐसे के लिए तो आज पूरी तरह से आप लग जाइए नेक्स्ट 45 डेज 50 डेज के लिए, जर्नी के लिए और SSC के एग्जाम को क्रैक करने के लिए।
तो इस तरह से आपको प्लान करके चलना है। देखो दोस्तों, आपको अभी और आगे एग्जाम्स लिखने होंगे और लिखना भी चाहिए। This is not your final destination, this is a mid landing. Civil engineering वाले समझते हैं कि अब हमें टॉप फ्लोर में पहुंचना है तो बीच में मिड लैंडिंग भी आएगी। तो ये मिड लैंडिंग वाला जॉब है, एक जॉब ले लो, उसके बाद फिर आप ना Engineering सर्विसेज हो गया या फिर पब्लिक सेक्टर जॉब है या फिर असिस्टेंट Engineering के जॉब है स्टेट्स के, उनके लिए जाओगे, वहाँ पहुँच जाओगे ना तो फिर एक लैंडिंग और ट्राई करेंगे, चलो सिविल सर्विसेज के बारे में सोचते हैं, तो फिल्टर होते जाएंगे। हालांकि कुछ लोग ऊपर तक पहुँचेंगे, कुछ नहीं पहुँचेंगे, लेकिन आपको कोशिश करनी चाहिए।
लेकिन कोशिश करना अपना काम है।
दूसरा क्या है ना, study always brings knowledge and knowledge is permanent, success and failure is temporary. आप फेल हो गए या पास हो गए वो तो थोड़े दिन के बाद भूल जाओगे, लेकिन जो नॉलेज गेन करोगे ये तो हमेशा आपके साथ रहेगा।
हाँ। हाँ, ये तो है ही सर।
राइट।
सर एक चीज़ होती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट, जो मैं कहता हूँ कि you have to learn, है ना, you have to learn for the sake of learning, you have to do this learning for the sake of learning.
हम्म हम्म hmm हम्म hmm yes Right,
अगर आप अभी ये सोच रहे हैं कि अभी मेरे पास समय कम है या फिर मैं शायद अभी नहीं कर सकता हूँ, आ, मेरे से आगे तो मेरा दोस्त है, कैसे मैं उसके बराबर पहुंचूंगा, तो ये सब चीज़ें आपको ना unnecessary you will feel pressure.
हाँ, हम्म।
You have to learn just for the sake of learning. आपको पढ़ाई करनी है just for the sake of doing that पढ़ाई, एंजॉय that process. Obvious सी बात है कि ये आपका फाइनल डेस्टिनेशन नहीं है और आ-, आगे ऐसी भी और भी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, और अगर आज की डेट में आपने स्टार्ट कर लिया तो आगे आने वाली अपॉर्चुनिटी, ये आपके इन हैंड अपॉर्चुनिटी, आप सब में बहुत अच्छा कर जाएंगे।
यहाँ पर 45 डेज में आपको क्या और कुछ करना है, मतलब या फिर क्या क्या करना है, थोड़ा इसका भी हम ना एक प्लान देख लेते हैं कि एक तो ये हो गया कि आपको पढ़ना है, मतलब प्लान ऑफ स्टडी तैयार करना है।
राइट, राइट सर।
अभी तक तो आप पढ़ाई कर रहे हो बिना इस प्लान के कर रहे हो, तो आपको प्लान ऑफ स्टडी करना है।
हाँ।
प्लान ऑफ स्टडी जब आप तैयार करते हो तो इसमें आपका डेली रूटीन फिक्स होता है। 24 आवर्स में से कितने घंटे आप पढ़ोगे और किस घंटे में कितने घंटे कौन सा सब्जेक्ट पढ़ोगे, इसकी प्लानिंग करनी है। क्यों? क्योंकि आपको 45 डेज के अंदर कम से कम दो बार सब्जेक्ट को, सिलेबस को पढ़ जाना है, राइट। और की पॉइंट्स तो हो सकता है ज़्यादा बार आपको रिवाइज करने पड़ जाएं, फॉर्मूले जैसे चीज़ें।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो प्लान ऑफ स्टडी तैयार करना है। मेरा मानना है सागर, अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो और इस समय बहुत ज़्यादा कोर्सेज नहीं कर रहे हो तो कम से कम 10 से 12 घंटे तो पढ़ाई में दे सकते हैं इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए।
हम्म, दे सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो लास्ट 45 डेज में तो आप मान के चलो कि 10 टू 12 आवर्स टोटल आपके पढ़ाई में चले जाने चाहिए। और वैसे भी आजकल घर से बाहर निकलना नहीं है, घर पर ही रहना है, तो चलो पढ़ते हैं, पढ़ने का ये काम है तो उसको करते हैं। दूसरा ये है कि पढ़ाई के साथ साथ आपको अपना सेल्फ इवेल्युएशन भी करना है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो सेल्फ इवेल्युएशन के बिना आप ना अपनी गलतियां नहीं पकड़ पाओगे। तो सेल्फ इवेल्युएशन टेस्ट से आएगा। आप कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो, कोई भी ले लो, किसी भी, बहुत सारे टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, Made easy के भी टेस्ट सीरीज अवेलेबल है SSC je के लिए, तो टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर लीजिए।
टेस्ट आएगा बिल्कुल, बहुत सारे टेस्ट। हम्म,
टेस्ट series
Made Easy के प्राइम ऐप में अवेलेबल है,
Made Easy, एक्चुअली ये Made Easy टेस्ट सीरीज ऐप में है, right राइट।
Made Easy test series app है।
तो आप Made Easy की टेस्ट सीरीज में है तो वहाँ पे आप ना चले जाइए, आप टेस्ट सीरीज कर सकते हैं।
अच्छा, हाँ।
सेल्फ इवैल्यूएशन, सेल्फ इवैल्यूएशन में ऐसा नहीं है सिर्फ कि आपने टेस्ट दिया काम हो गया। दोस्तों यहाँ इंपॉर्टेंट ये है कि आपने टेस्ट दिया, फिर आप थोड़ा एनालाइज करो कि मैंने कितनी आपने गलतियां कर दी, गलतियां जो की हैं वो किस लेवल की हैं और अगले टेस्ट में वो ना हो।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म, बिल्कुल सही बात है।
दूसरा, जो सवाल आपसे नहीं बने उनको आप थोड़ा उसके सॉल्यूशन रीड कर लो, आंसर रीड कर लो, तो ये जरूरी है।
बिल्कुल। हम्म।
तो टेस्ट इवैल्यूएशन करना है।
हम्म।
साथ में ये भी देखना है कि आपकी रैंकिंग बाकी स्टूडेंट्स के कंपैरिजन में कहाँ आ रही है और टारगेट करके चलना है कि ठीक है अभी नीचे आ रही है कोई बात नहीं, अभी 45 डेज हैं, लेकिन आने वाले वीक्स में आप थोड़ा स्टेप अप करो, मतलब कुछ ना पायदान ऊपर चढ़ जाओ।
हाँ, हाँ। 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 हाँ, रैंकिंग भी आपको ना ऐसी, अ, आप कोशिश करिए ऐसी टेस्ट सीरीज को आप ज्वाइन करिए जहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो ऑथेंटिकली तैयारी कर रहे हों वो लोग टेस्ट देते हों, रादर देन कि कहीं भी रैंडमली आपने किसी भी वेबसाइट में, सर पता है कुछ स्टूडेंट्स रहते हैं,
हम्म, राइट। नॉन सीरियस स्टूडेंट्स जैसे ना आप कहीं पर अगर अनसब्सक्राइब या ऐसे ही अवेलेबल है ना, तो वहां पर कोई भी स्टूडेंट टिक कर देते हैं, that is not a seriousness method, पता नहीं चलता।
हाँ, दस कोई भी स्टूडेंट टिक कर देते हैं, वो नहीं, वहां से पता भी नहीं चलता कि पता नहीं चलता। तो observe your ranking from an authentic source, right?
right.
Hmm,
Third number पर हम लिखते हैं कि एक तो स्टडी प्लान है, एक होता है रिवीजन प्लान।
right sir,
तो रिवीजन मतलब कुछ लोगों के लिए तो अभी फिर रिवीजन स्टार्ट हो रहा होगा, लेकिन कुछ लोगों के लिए लास्ट ट्वेंटी डेज में रिवीजन स्टार्ट होगा।
राइट।
तो revision is the basis of your performance.
Hmm,
खास करके जो टेक्निकल पोर्शन है वहां के जो फॉर्मूले हैं वो, जो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इनके फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं वो, और रीजनिंग एप्टीट्यूड के कुछ ट्रिक्स हैं, टिप्स हैं वो, तो रिवीजन प्लान आपका बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म, हाँ, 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 डेफिनेटली।
आपको मैं एक चीज सजेस्ट करूंगा कि आप लास्ट मोमेंट के लिए रिवीजन के लिए मत छोड़ो। अब वैसे ही लास्ट मोमेंट आ गया है, आपका जो डेली रूटीन का टाइम है उसमें जो सब्जेक्ट्स अभी तक नहीं पढ़े हैं एक सर्टेन पार्ट ऑफ टाइम आप उसमें दीजिए और एक सर्टेन पार्ट ऑफ टाइम आप उन सब्जेक्ट्स में दीजिए जो ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हैं।
हम्म, हाँ,
तो रिवीजन साथ साथ स्टार्ट कर दीजिए।
राइट सर, राइट सर।
तो डेली अपना रिवीजन लेकर के चलिए, आप ऐसे करते जाइए।
हम्म, रिवीजन करने के लिए आप क्या करिए, आप मार्क करिए कुछ अच्छे क्वेश्चंस को, मार्क इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मतलब जब आप पढ़ रहे होंगे ना तो आप कुछ अच्छे क्वेश्चंस को मार्क करके रखिए। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपके रिवीजन में समय बचेगा। आप बार-बार हर क्वेश्चन को अगर सॉल्व करने जाएंगे जो बहुत ही ईजी भी थे, आपको पता है उसका बेसिक नॉलेज आपके पास पूरा है, बार-बार लेकिन आप उसी क्वेश्चन में आप, अ, अपना टाइम पास कर रहे हैं, टाइम वेस्ट कर रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं, तो वो आप ना करके आप सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे फोकस कर सकते हैं। मोर ओवर अपने जो नोट्स आपने बना के रखे हैं उन नोट्स में भी आप इंपॉर्टेंट एरियाज, जो की एरियाज है, उनको आप मार्क कर सकते हैं कि ये वो एरियाज है जहाँ पे मुझे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, तो ताकि आपके रिवीजन का समय बचे।
राइट।
राइट।
और दोस्तों लास्ट मोमेंट में नई चीज़ें पढ़ने की बजाय रिवीजन पे ज़्यादा फोकस करो।
Right, right.
अभी अगर टाइम है, मतलब आप मान के चलिए कि जैसे 45 डेज बचे हैं और उसमें से आप 15-20 डेज अभी आप नई चीज़ें पढ़ सकते हैं जो आपने नहीं पढ़ी हैं।
हम्म। जी सर।
लास्ट के जब 20-25 दिन बचेंगे तो मोस्टली फिर रिवीजन पे टाइम देना है, इवेल्युएशन पे टाइम देना है, टेस्ट पे देना है, प्रैक्टिस पे देना है और टाइम बाउंड टेस्ट देना है कि मतलब अगर दो घंटे का टेस्ट एग्जाम में आता है तो दो घंटे में ही वो आपको भी फिनिश करना है।
हम्म। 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 हाँ, उसी टेम्परामेंट के साथ देना है। और प्रिफरेबली जब आप टेस्ट वगैरह देते हैं तो ये टेस्ट वाले में सर मैं एक पॉइंट ऐड करना चाहूँगा कि टेस्ट देने का जो टाइम होना चाहिए, टाइम ऑफ टेस्ट, मतलब दिन में आप किस समय आप टेस्ट को दे रहे हैं, तो प्रिफरेबली वो एग्जाम के टाइम पे दें।
हम्म। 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 राइट।
अगर एग्जाम सुबह जो दो घंटे नौ से ग्यारह होने वाला है,
हाँ, कुछ टेस्ट तो जरूर रिहर्सल करना चाहिए उसी टाइम फ्रेम में, उसी टेम्परामेंट के साथ, उसी इन्वायरमेंट में बैठ के, और अगर ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है तो ऑनलाइन दीजिए, तो ताकि आपका ना वैसे ही आपको प्रैक्टिस हो जाए।
बिल्कुल उसी टाइम पे, बिल्कुल राइट। और उस समय ना आपका दिमाग यूज टू हो जाएगा, चलने लग जाएगा उस समय। अदरवाइज आप अपने कन्वीनियंस से आधी रात को टेस्ट दे रहे हैं या शाम में दे रहे हैं, सुबह में उस टाइम पे आप नौ से ग्यारह आपका आपके दिमाग में नींद का माहौल चढ़ा रहता है, तो ऐसे में एग्जाम टेम्परामेंट डेवलप नहीं हो पाएगा।
हाँ,
तो टेम्परामेंट डेवलप करिए क्योंकि समय बहुत कम है। You have to be very very alert and agile in your exam.
Correct. Sagar, अब लास्ट में हम बात करते हैं कि अभी 45 डेज टाइम है, आप हम लोगों से अगर कोई हेल्प एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम आपको हेल्प करें made easy prime YouTube channel पे या made easy prime ऐप पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए जो भी हेल्प हम कर सकते हैं, तो स्टूडेंट्स से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि यही लोग बताएं कि वो क्या हेल्प चाहते हैं made easy For you.
Definitely, definitely. Hmm.
तो आपके लिए हम क्या कर सकते हैं, आप इस कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि आपको क्या प्रॉब्लम है या डिफिकल्टी है जहां पे आप चाहते हैं कि हम आपको हेल्प कर दें। देखो, जनरल स्टडीज़ का जो सेक्शन है, रीजनिंग एप्टीट्यूड का, इसकी क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं, टेस्ट सीरीज ऑलरेडी अवेलेबल है।
हम्म। हम्म।
इनके अलावा आप हमसे क्या चाहते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको देने के लिए तैयार हैं। कुछ ऐसे चीज़ें हैं जो हो सकता है कि आपको टेक्निकल में कोई बेसिक अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है, या फिर आपको रिवीजन में, या कुछ और चीज़ें हैं, या कुछ आप ऐसे टेस्ट चाहते हैं या टिप्स चाहते हैं या क्या चाहते हैं, तो आप ज़रूर लिखिए इस कमेंट बॉक्स में और अपने दोस्तों तक भी ये चीज़ पहुंचाइए।
हाँ, डेफिनेटली।
जितने ज़्यादा लोगों के हमें फीडबैक मिलेंगे उतना हमें उसमें हेल्प मिलेगी।
हम्म। हम्म, राइट, डेफिनेटली।
और सागर, हम ये भी बता दें अपने स्टूडेंट्स को कि हम लोगों ने इससे पहले भी वीडियोस made easy prime में अपलोड किए हैं, उसमें एक नोट्स मेकिंग पर था,
हम्म। उसमें आ, मैं आपको समराइज कर देता हूं दोस्तों। पहली वीडियो जो हमने बनाई थी जहां पे हमने आ, अब मैं limited resources, कि आपके पास कम से कम रिसोर्स अभी हैं, आपके पास बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं है, जो इनफैक्ट कहीं ना कहीं ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज भी हो सकता है, एक तरीके से ब्लेसिंग इन डिस्गाइज भी हो सकता है ये चीज़।
बात की थी कि learning with limited resources. हाँ, हाँ, घर पे कन्फाइंड है बच्चे, नहीं पढ़ सकते। हाँ,
और आप लिमिटेड रिसोर्सेज में कैसे मेक श्योर कर सकते हैं कि आप सेलेक्ट हो जाएं।
हाँ, नोट्स मेकिंग पर थी,
दूसरी जो हमने वीडियो बनाई थी वो नोट्स मेकिंग पे थी कि कैसे आप बेहतरीन नोट्स बना सकते हैं जो आपको पढ़ने में और साथ ही साथ रिवाइज करने में बहुत हेल्प करेंगे। तो ये बहुत ही डिटेल्ड इन डेप्थ वीडियोस हैं, तो made easy prime YouTube channel पे।
right right. And specially self study जब बच्चे करते हैं या online lectures के थ्रू स्टडी करते हैं तो नोट्स कैसे बनाना है, क्योंकि जब क्लास करते हैं तो क्लास में तो ऑटोमेटिकली नोट्स बनते जाते हैं, लेकिन जब सेल्फ स्टडी करते हैं तो नोट्स मेकिंग की इंपॉर्टेंस वहां पर आती है।
राइट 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 तो डेफिनेटली हाँ right right sir right sir. अभी आगे और भी बहुत सारी वीडियोस हमने प्लान कर रखी हैं।
एक हम लोग सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, how to so series,
how to series है हमारी, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज है, आप लोगों के लिए बहुत बहुत बेनिफिशियल होगा। और वो सीरीज है दोस्तों how to series, मतलब जहां पे हमारी जो yes हाँ yes yes hmm hmm
how to prepare, how to make notes, how to study, how to make temperament, how to overcome with the stress, how to crack the exam and this. दूसरी हमारी सीरीज होगी टॉपर स्टॉक।
टॉपर स्टॉक है,
तो जो SSC, state exams, ISRO, DRDO, ESC, GATE, civil services के टॉपर्स हैं उनसे टॉक्स, ताकि उनका हमें पता लगे कि उनकी स्ट्रैटेजी क्या थी।
राइट राइट। और एक एग्जाम सीरीज है, एग्जाम भी है सर, एग्जाम और Current Affairs दोनों।
तीसरी हमारी है वर्ल्ड अफेयर्स, Current Affairs. हाँ, या यस, ये है हमारा एग्जाम सीरीज।
हम्म एग्जाम सीरीज है।
हाँ, अभी आप जैसे SSC का दे रहे हैं या हम एग्जाम सीरीज की बात कर रहे हैं कि हम SSC exam को अब लेकर के चल रहे हैं, कुछ समय के लिए आपको और सारे वीडियोज SSC के लिए लेके आएंगे SSC exam के बारे में।
एग्जाम सीरीज में आप आपको राइट राइट हम्म हाँ
फिर ये अपना हो गया weekly Current Affairs,
weekly Current Affairs जो आपके हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
और ये सारे के सारे प्रोग्राम्स फ्री ऑफ कॉस्ट हैं and these will be on the Made Easy Prime YouTube channel और the Made Easy Prime app, right.
Yes
तो इसके अलावा भी हम और काफ़ी चीज़ें इसमें लाएंगे। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप अपने फीडबैक और डिस्कशन दें। चैनल को अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आप तक नोटिफिकेशंस पहुंचते रहेंगे।
hmm डेफिनेटली
तो दोस्तों आज के इस SSC स्पेसिफिक वीडियोस में बस इतना ही। SSC JE आप लोग क्रैक करिए, आप अपनी प्रिपरेशन को बनाए रखिए, मोमेंटम को बूस्टअप करिए और स्टे होम, स्टे सेफ। जय हिंद।
thank you so much. जय हिंद।